आईरुवेद अपनाए, स्वास्त अपनाए आईरुवेद ही एक ऐसी चिकित सा पर देती है, जो रोगों को जड समेत खतम करती है हलो फिंस, यूटूब चानल वनस्पति दर्शन और फायदे में हम आपका हार्डिक स्वागत करते हैं दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है, अब नहीं रहेंगे आखों के नीचे काले घेरे फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कि कैसे आप अपनी रसोरी की साहता से अपनी आखों के नीचे के काले घेरो को हटा सकती हैं इसके लिए देखते रहे हमारी ये वीडियो और हाँ, अगर आपने हमारी इस यूटुब चानल मुनस्पती दर्शन और पाइदे को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो इसको तुरन सब्सक्राइब कर लेजी, ताकि आपको हमारे हेल्टिप समय समय पर मिलते रहें आखों के नीचे होने वाले काले गीरों से हर को ही परेशान है, और इनसे निजात पाने के लिए लोग बजार में मौझूद बहुत सारे प्रोड़क्स भी इस्सिमाल करते हैं, पर उनसे ज़्यादा पाइदा नहीं मिल पाता है हम आपको एक उपाई बताएंगे जिससे आपको आपकी आखों के नीचे के काले गीरों से छुटकारा मिल जाएगा, ये बहुत ही असान उपाई है प्रयोग में आने वाली सामगरी एक चमच चमोरी टी, गर्म, एक चमच बेकिंग सोडा, ये दूनों ही चीज़ें आपके किचन में असाने से मिल जाएगी विधी दोनों चीज़ों को लेकर इन्हें अच्छे से मिलाकर इनका एक मिश्रम बना ले मिश्रम बन जाए तो इसे अपनी आखों के नीचे लगा ले और फिर 15 मिन बाद गर्म पानी से चहरे को दोले अब आप अपनी पसिंदिदा क्रीम या नारियल तेल को अपने चहरे पर लगा सकती हैं इस उपाय का असर आपको खुदी दिख जाएगा क्योंकि इससे आपकी आखों के नीचे के काले घेरे बहुत ही कम हो चुके होंगी और बहुत ही जल खतम भी हो जाएंगे दोस्तों अगर आप इस उपाय को अपनाते हो तो आप भी बहुत जल्ब काले घेरों से आजादी पासबते हो इसलिए इन उपायों को अपनाएं और पायदा उठाएं दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें ताकि और भी जरुतमन लोग इसका फायदा उठा सकें थैंक यू पर वाचिंग और वीडियो फ्रेंज ज जामनसी है तो आई है तोस्तों इसलिए आई तोस्तो मैंपैं